आप देख रहे हैं gk nice YouTube channel. इस वीडियो में 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे, आपकी सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को एंड तक देखनी है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। क्वेश्चन है, चाणक्य का अन्य नाम था। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विष्णुगुप्त। विष्णुगुप्त या कौटिल्य के नाम से इनको जाना जाता था। ठीक है, याद रखिएगा चाणक्य के दो अन्य नाम थे, विष्णुगुप्त या कौटिल्य। और आपको बता दें 375 ईसा पूर्व से लेकर दो सौ तिरासी ईसा पूर्व तक ये चंद्रगुप्त मौर्य के महामंत्री रहे हैं और इन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य के साथ मिलकर नंद वंश के अंतिम शासक घनानंद को हराकर नंद वंश पर मौर्य साम्राज्य की नींव रखी थी, याद रखिएगा। और इनकी एक पुस्तक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अर्थशास्त्र। ठीक है, ये पुस्तक पूछी जाती है, अर्थशास्त्र के लेखक कौन है, तो विष्णुगुप्त या चाणक्य हैं या कौटिल्य। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जाती है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कौटिल्य का अर्थशास्त्र। तो अभी मैंने आपको बताया कौटिल्य किसका नाम है, चाणक्य का नाम है या विष्णुगुप्त कह सकते हैं। तो इनकी पुस्तक अर्थशास्त्र, इसकी तुलना की गई है मैकियावेली के प्रिंस से। मैकियावेली ये इटली के रहने वाले थे और इनका पूरा नाम था निकोलो मैकियावेली और इनकी पुस्तक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वह शासक कौन था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या की थी? तो ये की थी अशोक ने। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा अशोक। मौर्य वंश के शासक हुए हैं सम्राट अशोक। ठीक है, इन्होंने अपने बड़े भाई की हत्या की थी सुसीम की और इनको प्रियान दर सॉरी देवयान प्रिय के नाम से भी जाना जाता है या देवयान प्रियदर्शी भी कहीं कहीं क्वेश्चन में पूछ लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सम्राट अशोक की वह पत्नी कौन थी जिसने उनको प्रभावित किया? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कारुवाकी। तो कारुवाकी से बहुत ही प्रभावित थे सम्राट अशोक, तो ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता से किस प्राकृत का प्रयोग किया है, यानी किस भाषा का प्रयोग किया है? तो अर्धमागधी का किया है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अर्धमागधी ये संस्कृत और भारतीय भाषाओं के बीच की कड़ी इसको बोला जाता है। ठीक है, तो इसके अभिलेखों में अधिकतर अर्धमागधी भाषा का प्रयोग हुआ है, तो ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा था? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तक्षशिला में। ठीक है, देखिए तक्षशिला ये गंधार देश की राजधानी थी और 405 ईस्वी में तक्षशिला में फाहियान आया था, याद रखिएगा। तो ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसने सॉरी जिसका नाम देवान प्रियदर्शी है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन है अशोक। ठीक है, तो अशोक का एक और नाम है देवान प्रियदर्शी, इनको कहा जाता है। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मौर्य। तो मौर्य प्राचीनतम राजवंश है, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। मौर्य वंश, देखिए इसके बारे में आपको बता दें 322 ईसा पूर्व से लेकर ये वंश एक सौ पिचासी ईसा पूर्व तक चला, लगभग एक सौ सैंतीस वर्षों तक शासन किया मौर्य राजाओं ने, ठीक है। और इस वंश की राजधानी पाटलिपुत्र हुआ करती थी। और इसकी स्थापना किसने की थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने प्लस चाणक्य, विष्णुगुप्त, इन दोनों ने मिलकर मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाणक्य या कौटिल्य किसका प्रधानमंत्री था? तो ये चंद्रगुप्त मौर्य का था। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, या विष्णुगुप्त भी आपको क्वेश्चन में मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने निम्नलिखित में से किस धर्म को अंगीकार कर लिया था? देखिए कलिंग विजय यानी कलिंग का युद्ध हुआ था दो सौ बासठ ईसा पूर्व में, याद रखिएगा ये तिथि दो सौ बासठ ईसा पूर्व में कलिंग का युद्ध हुआ था। और इस युद्ध में इतना नरसंहार हुआ था, अशोक का उस नरसंहार को देखकर दिल पिघल गया था और इसने बौद्ध धर्म अपना लिया था, युद्ध न करने की घोषणा कर दी थी इसने, ठीक है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा बौद्ध धर्म। और ये कलिंग विजय, इसका जो उल्लेख मिलता है अशोक के तेरहवें अभिलेख में मिलता है, याद रखिएगा तेरहवें अभिलेख में कलिंग विजय का उल्लेख मिलता है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में। क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त के शासन विस्तार में किसने मुख्य रूप में मदद की थी? तो चाणक्य ने की थी। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, चाणक्य। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सांची किस कला व मूर्ति कला का निरूपण करता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बौद्ध धर्म, ठीक है। तो बौद्ध का करता है, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन भारत का वह प्रसिद्ध शासक जिसने अपने जीवन में अंतिम दिनों में जैन धर्म अपना लिया था। देखिए अशोक ने बौद्ध धर्म अपनाया था और जैन धर्म अपनाया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म अपना लिया था और अशोक ने बौद्ध धर्म, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा चाणक्य के साथ मिलकर। क्वेश्चन है, मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था? देखिए मौर्य साम्राज्य में जो मुद्रा चलती थी वो पण चलती थी। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा पण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मौर्य वंश का शासक नहीं है? देखिए चंद्रगुप्त मौर्य, इन्होंने मौर्य वंश की स्थापना की थी। अशोक सम्राट अशोक मौर्य वंश से हैं और बिंदुसार भी, लेकिन अजातशत्रु ये मौर्य वंश के शासक नहीं हुए हैं। ये मगध वंश हुआ है, एक मगध राज्य साम्राज्य जो चला था उसमें एक शासक हुए हैं अजातशत्रु, ठीक है। बिंबिसार के पुत्र थे अजातशत्रु, याद रखेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कुमात, या कहीं कहीं क्वेश्चन में आपको कुणाल मिल जाएगा, याद रखिएगा कुणाल सबसे ज़्यादा मिलता है या कुमात आपको मिल जाए, कंफ्यूज नहीं होता है। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कुमात या कुणाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुद्राराक्षस का लेखक निम्न में से कौन है? देखिए मुद्राराक्षस ये पुस्तक बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस पुस्तक के लेखक हैं विशाख दत्त। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। मुद्राराक्षस इस पुस्तक में आ, दिया गया है जो मौर्य संस्थापक थे चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य के बीच जो वार्तालाप हुआ है, जितनी भी इनकी रणनीति हुई है, सभी इस पुस्तक में आपको मिल जाएगी। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। मुद्राराक्षस के लेखक विशाखदत्त हैं और ये संस्कृत की एक पुस्तक है और चौथी शताब्दी में इसकी स्थापना इन्होंने लिखी थी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशाखदत्त के प्राचीन भारतीय नाटक मुद्राराक्षस का विषय वस्तु है। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य के समय में राजदरबारी की दुर्भिसंधियों के बारे में, ऑप्शन डी, यानी इसके राज दरबार में क्या चलता था सभी इसमें दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालवा, गुजरात और महाराष्ट्र के शासक ने पहली बार जीता। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य ने सर्वप्रथम मालवा, गुजरात और महाराष्ट्र को जीता था। तो ये लगभग 20 महत्वपूर्ण प्रश्न हमने कवर किए। यहाँ से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकता है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।